हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel tech karan rajesh पे। आज हम एक boiler का फीड लाइन फिटिंग करने वाले हैं, तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। यह है फीड पंप का दो आउटलेट और यह है boiler का इनलेट। ये 40 एम एम का भाल इस लाइन में लगता है, थोड़ा बड़ा वाला लाइन है, एक इंच का भी आता है छोटा छोटा boiler में। पैकिंग सब ग्रीस हो गए हैं, एक भाल को ग्रीस करके रख लिया गया है और उसके ऊपर एक पैकिंग फिर लगा लिया गया है। और ये जो आप चीज़ देख रहे हैं इसको बोलते हैं disc type N R V, non return valve. जो पानी boiler में जाता है, boiler में जो प्रेशर रहता है उसके वजह से उसको रिटर्न आना चाहिए पानी को। उस पानी को रिटर्न आने से रोकने के लिए ये जो डिस्क टाइप एन आर वी लगती है। चलिए दूसरे साइड में भी एक भाल बिठा देते हैं। पैकिंग रख दिया गया है और ये जो एरो मार्क दिख रहे हैं उसको ऊपर के तरफ रख के आपको भाल फिटिंग करना है। और डिस्क के एरो मार्क भी ऊपर के तरफ रख दीजिए। दोनों डिस्क लग गए हैं। उसके ऊपर हमारा टी टाइप का बैंड लगता है, क्योंकि ये boiler में जो फीड लाइन होता है वो एक पाइप से होता है, लेकिन दो feed pump stand by mode में एक कंटिन्यू होता है, एक स्टैंड बाय मोड में रहती है। इसीलिए इसको two in one feed line भी कहते हैं। दो फीड पंप रहता है, दो में से पानी boiler को जाता है, लेकिन boiler के जो इनलेट है वो सिर्फ सिंगल है। हमारा टी टाइप का बैंड लग चुका है, उसके ऊपर भी एक भाल लगा चुके हैं। और ये देखिए एरो मार्क ऊपर रखा हुआ है और डिश टाइप एनआर को भी लगा लेते हैं, उसको भी एरो मार्क ऊपर के तरफ रख के। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरे अपडेट सारे वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके और आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो अब पूरा लाइन कंप्लीट हो गए। नट बोल्ट फंसा के उसको फाइनल टाइट दे देते हैं। देखिए हमारा लाइन पूरा कंप्लीट हो गया है।
सभी NRB type disc arrow mark में है, देख लीजिए। वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के लिए आप लोगों को मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए, नमस्ते।